radio sakriyata महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर। इसके पहले क्लास में हम लोग radio sakriyata से रिलेटेड सारे थ्योरी के देखे थे। दोस्तों, अगर आप उस थ्योरी को अगर आप देख लिए होंगे तो इसमें जितने टाइप के भी क्वेश्चन बन रहे हैं, आप 100% सारा क्वेश्चन आप सॉल्व कर दीजिएगा। जैसे कि पहला क्वेश्चन दिया हुआ है और ये विभिन्न एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं इस टाइप के क्वेश्चन, तो इस पे हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। जैसे पहला नंबर है, radio sakriyata का पता किसने लगाया। तो दोस्तों सबसे पहले ही हम लोग फर्स्ट पॉइंट पे इसका डिस्कशन किए थे, इसका डिफिनेशन के बाद। तो दोस्तों radio sakriyata का पता लगाया गया था हेनरी बेकरेल के द्वारा, और मैंने ये भी बताया था कि हेनरी बेकरेल फ्रांस के निवासी थे और इन्होंने अठारह सौ छियानवे ईस्वी में radio sakriyata के बारे में बताए थे। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अल्फा किरणें है। तो दोस्तों मैंने बोला था किसी परमाणु के नाभिक से अगर एक अल्फा कण निकलता है तो उसके परमाणु क्रमांक में दो और परमाणु भार में चार की कमी हो जाती है। वस्तुतः एक हीलियम आयन है ये। मैंने ये सब कुछ बता दिया है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला नंबर प्रश्न है, radio sakriyata की इकाई क्या होता है। तो मैंने बोला था कि radio sakriyata की इकाई हेनरी, बेकरेल, रदरफोर्ड और क्यूरी भी होता है, लेकिन ज़्यादातर आपको क्यूरी ही देखने को लिए मिलेगा। तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख रहे हैं कि क्यूरी दिया हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। और एक बात और मैं बता देता हूँ कि जहाँ क्यूरी देगा तो रदरफोर्ड या बेकरेल आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, कोई एक ही ऑप्शन देगा। अल्फा किरणें में रहती है, तो दोस्तों अल्फा किरणें पे पॉजिटिव चार्ज होती है, यानी कि ये एक धनात्मक कण है। ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। कार्बन फोर्टी का उपयोग कहाँ पे होता है? ये सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन आ चुके हैं। कार्बन फोर्टी का उपयोग कहाँ पे होता है, चलिए बताइएगा। तो कार्बन फोर्टी का उपयोग होता है जीवाश्मों की आयु ज्ञात करने में, इसका ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। कोबाल्ट सिक्सटी का उपयोग कहाँ पे किया जाता है? तो दोस्तों कोबाल्ट सिक्सटी का उपयोग होता है कैंसर रोग के उपचार में किया जाता है। रेडियोधर्मी तत्व जिसका भारत में विशाल भंडार पाया गया है, यूरेनियम, थोरियम, रेडियम या प्लूटोनियम। तो दोस्तों भारत में जो विशाल भंडार है ये है थोरियम का। अगला नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक रेडियो एक्टिव नहीं है? मतलब कि radio sakriyata इन चारों में से किस में नहीं पाया जाता है? तो दोस्तों जर्कोनियम एक ऐसा है जिसमें रेडियो एक्टिव नहीं होता है, अल्फा में होता है। तो मैं दोस्तों मैंने बोला था कि किसी परमाणु के नाभिक से अगर कोई अल्फा कण निकलता है तो उसके द्रव्यमान भार में, यानी कि उसके भार में चार की कमी होती है। तो भार बोले या द्रव्यमान बोले दोनों एक ही होता है, और उसके परमाणु क्रमांक में दो की कमी होता है। तो ये वाला ऑप्शन। और एक बताओ, हम बोले थे कि अल्फा पे पॉजिटिव चार्ज होता है, तो यहाँ पे ऋणावेश यानी कि निगेटिव चार्ज की बात की गई है, तो इसे आप काट सकते हैं। और दोस्तों ये चार, यहाँ पे चार इकाई द्रव्यमान और दो इकाई दो इकाई यहाँ पे दिया हुआ है धनावेश, ये पॉजिटिव भी दिया हुआ है। और सेकंड थर्ड नंबर ऑप्शन में दिया है दो इकाई द्रव्यमान, तो यहाँ दो इकाई द्रव्यमान नहीं चार इकाई द्रव्यमान हम बोले थे, तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। रेडियो सक्रियता के दौरान निकलने वाले किरणों की पहचान सर्वप्रथम किसने की थी? क्वेश्चन वही है, थोड़ा सा लैंग्वेज थोड़ा हार्ड कर दिया। जैसे मैंने, मैं अगर पूछता आपसे कि अल्फा बीटा गामा का खोज किसने किया, तो आप बिना रुके हुए रदरफोर्ड आप टिक मार देते हैं। तो यही क्वेश्चन है दोस्तों। जब इसका हम डिफिनेशन दे रहे थे रेडियो सक्रियता के बारे में, तो बोले थे कि ये स्वतः टूटता है कोई भी एटम और उससे अदृश्य किरणें निकलता, और जो अदृश्य किरणें जो निकल रहा है वो अल्फा बीटा गामा ही होता है। यहीं पे देखिए क्या बोला, जो दौरान निकलने वाले यानी कि निकलने वाले अदृश्य जो किरणें हैं वो अल्फा बीटा गामा। इसका सब पहचान सर्वप्रथम किसने किया यानी कि खोज किसने किया था? रदरफोर्ड साहब ने किए थे। रेडियम की खोज किनके द्वारा किया गया था? तो रेडियम की खोज मैडम क्यूरी के द्वारा किया गया था और उनके पति भी कहीं कहीं देखने के लिए मिटा है, मिलता है। तो मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी दोनों मिल के इस पे काम किए थे। और दोस्तों इसमें एक बात और आपको ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा रेडियो सक्रियता वाला जो तत्व है वो रेडियम ही है। सबसे अधिक भेदन क्षमता किसकी होती है? तो सबसे अधिक अगर भेदन क्षमता की बात की जाए तो वो है गामा किरण और सबसे कम होती है अल्फा किरण की। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा C number. Next number question है, सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? तो दोस्तों सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य ये ऑप्शन दिया हुआ है, तो सबसे अधिक जो तरंग दैर्ध्य होता है वो अल्फा किरण का होता है और सबसे कम होता है गामा किरण का। अगर भेदन क्षमता की बात की जाए तो अल्फा की, सॉरी, अगर भेदन क्षमता की बात की जाए तो सबसे अधिक गामा की होगी और इसके बाद बीटा की होती है, फिर होती है अल्फा की। लेकिन अगर तरंग दैर्ध्य की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा होती है अल्फा की, इसके बाद बीटा, इसके बाद होता है गामा का, यहाँ पे सबसे कम होता है। और कहीं कहीं पे पूछता है कि आयनन क्षमता किसकी होती है सबसे ज़्यादा, तो दोस्तों सबसे ज़्यादा आयनन होती है अल्फा की। जीएम काउंटर में किसकी माप होती है? दोस्तों जीएम काउंटर यानी कि रेडियो सक्रियता मापने वाले यंत्र को क्या बोलते हैं? जीएम काउंटर, जिसे शॉर्ट में जीएमसी भी लिखे थे हम वहाँ पे। तो दोस्तों ये रेडियो सक्रियता हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बी नंबर। रेडियो सक्रियता सोडियम का उपयोग कहाँ होता है? रेडियो सक्रिय सोडियम का उपयोग कहाँ होता है, चलिए बताइएगा। तो दोस्तों रेडियो सक्रिय सोडियम का जो उपयोग होता है रक्त प्रवाह का वेग मापने में, रक्त प्रवाह का वेग मापने में तथा पाचन तंत्र के अध्ययन में, यानी कि दोनों में किया जाता है। तो ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। किसी परमाणु के नाभिक में बीटा कण निकलने से क्या होता है? तो दोस्तों मैंने बोला था किसी परमाणु के नाभिक से अगर एक बीटा कण निकलेगा तो उसकी परमाणु संख्या बढ़ जाती है, परमाणु संख्या घट जाती है या अपरिवर्तित रहता है, तो उसकी परमाणु संख्या में एक की वृद्धि हो जाती है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर।
तो दोस्तों radio sakriyata से इसी टाइप के क्वेश्चन आते रहते हैं एग्जाम में। आप पहले थ्योरी को देखिए, फिर आप क्वेश्चन पे प्रैक्टिस कीजिए। इसके बाद एग्जाम में जब इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे तो आपसे आसानी से बन जाएंगे।